नमस्कार भैया बहनों, आज हम एक नए पाठ का अध्ययन आरंभ कर रहे हैं। शीर्षक है अव्यय प्रयोगः। इस पाठ में हम लोग अव्यय शब्दों के परिभाषा और उनके प्रयोग के विषय में पढ़ेंगे। किसी भी भाषा के वे शब्द अव्यय कहलाते हैं जिनके रूप में लिंग, वचन, कारक, काल इत्यादि के कारण कोई विकार उत्पन्न नहीं होता, अर्थात कोई परिवर्तन नहीं होता। तो कौन से शब्द अव्यय कहलाते हैं? जिनमें लिंग के स्तर पर कि पुल्लिंग है तो स्त्रीलिंग है तो नपुंसकलिंग है तो वो शब्द वैसा ही रहता है, चाहे कोई भी लिंग हो। तीनों वचन में से कोई सा भी वचन हो, एक वचन हो, द्विवचन हो, बहुवचन हो, तो वो शब्द वैसा ही रहता है। कारक हो, कोई भी काल हो, वर्तमान काल हो, भूतकाल हो, भविष्यत काल हो, यानी इन लिंग, वचन, कारक, काल इत्यादि कुछ भी कारण हो, किसी भी कारण से उस शब्द में कोई भी विकार, कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, कुछ भी चेंज नहीं होता है, ऐसे शब्द अव्यय कहलाते हैं। जैसे यथा, यथा मैंने जैसे, तथा, तथा मैंने वैसे, यदा जब, अद्य, अद्य माने आज, तो वो जो है लिंग वचन उससे उसमें कोई प्रभाव नहीं होता है। आगे है, ऐसे शब्द हर स्थिति में अपने मूल रूप में बने रहते हैं, चाहे कोई भी परिस्थिति हो, लिंग वचन का कोई भी परिवर्तन हो, उनका जो मूल जो शब्द जैसा है वैसा ही बना रहता है, उसमें कोई चेंज नहीं होता, क्योंकि अव्यय का रूपांतर नहीं होता है ना, जो उसका मूल रूप है उसका उसमें कोई अंतर नहीं होता, वो वैसा ही रहता है। इसलिए ऐसे शब्द अविकारी होते हैं। हिंदी में आप अपने अविकारी शब्द पढ़े हैं तो इन्हें अविकारी शब्द भी कहते हैं। अव्यय का शाब्दिक अर्थ है जो व्यय ना हो, यानी जो खर्च ना हो। इसकी परिभाषा पढ़ेंगे हम, न व्यय इति अव्यय, यानी जो व्यय, व्यय करना यानी खर्च करना। मान लीजिए हमारे पास सौ रुपये हैं, हमने कुछ सामान लिया, दस रुपये का खर्च किया तो नब्बे रह गए, तो इसलिए जो व्यय ना हो, जो जैसे थे वैसे ही रहते हो, वो कहते हैं अव्यय। आइए अब हम इस पाठ का हिंदी अर्थ एक बार पढ़ लेते हैं। आकाशे मेघाः सन्ति, आकाश में मेघा अर्थात बादल, सन्ति हैं, आकाश में बादल हैं। मयूरः नृत्यं करोति, मयूर अर्थात मोर, नृत्यं करोति नृत्य करता है अर्थात नाचता है, मोर नृत्य करता है। आगे है यदा आकाशे मेघा भवन्ति। अब जो ये यदा शब्द है, यदा मैंने जब, ये अव्यय शब्द है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, ये कोई भी लिंग, कोई भी वचन, कोई भी काल हो। तो यदा आकाशे, जब आकाश में मेघा भवन्ति बादल होते हैं, तदा मयूरः नृत्यम करोति, तब मोर नृत्य करता है। तो ये जो यहाँ पे तदा शब्द है ये भी अव्यय शब्द, तदा मैंने तब, यदा मैंने जब, तदा मैंने तब, इनमें कोई परिवर्तन नहीं होगा।
आगे है, स्वामी आदेशम करोति। स्वामी यानी मालिक एक तरीके से आप कह सकते हैं। आदेशम करोति आदेश करता है, स्वामी आदेश करता है यानी जो किसी का जो मालिक है, है ना, वो आदेश करता है। सेवकः कार्यम करोति, सेवक कहते हैं नौकर को, सेवा करने वाला। तो जो सेवक होता है, जो नौकर है, वो कार्यम करोति, स्वामी आदेश करता है, सेवक कार्य करता है। स्वामी यथा आदेशम करोति, स्वामी यथा मैंने जैसा, अब जैसा भी यहाँ पे क्या है, अव्यय शब्द है क्योंकि इसमें परिवर्तन नहीं होगा। स्वामी जैसा आदेश करता है तथा सेवकः कार्यम करोति, तथा मतलब वैसा, सेवकः कार्यम करोति, सेवक यानी नौकर कार्य करता है, जैसा स्वामी आदेश करता है वैसा नौकर कार्य करता है। आगे है यदा आचार्य कक्षां प्रविशति, यदा मैंने जब, जैसे कि मैंने ऊपर बताया, यदा जब आचार्य आचार्य जी कक्षां प्रविशति कक्षा में प्रवेश करते हैं, तदा छात्राः उत्तिष्ठन्ति, तब छात्र उठते हैं, खड़े होते हैं। जब आपको पता ही जब टीचर क्लास में आते हैं तो स्टूडेंट जो हैं वो खड़े होते हैं। आगे है यदा सूर्योदय भवति, जब सूर्य उदय होता है, सूर्य सुबह निकलता है, तदा कमलानि विकसन्ति, तब कमल खिलते हैं। तो इन दोनों वाक्यों में यदा जो शब्द है और तदा शब्द है, यदा मैंने जब, तदा मैंने तब, ये दोनों क्या हैं, अव्यय शब्द हैं। आगे यथा रमेशः गायति, यथा मैंने जैसे, जैसा, रमेशः गायति रमेश गाता है, जैसा रमेश गाता है, तथा राजेशः न गायति, वैसा राजेशः न गायति, राजेश नहीं गाता है। यथा आचार्य पाठयति, जैसा आचार्य जी पढ़ाते हैं, तथा छात्रः पठति, वैसा छात्र पढ़ता है। यानी जैसा आचार्य जी पढ़ाते हैं वैसा ही छात्र पढ़ता है। तो यथा और तथा, यथा मैंने जैसा या जैसे, तथा मैंने वैसा या वैसे, ये दोनों शब्द जो हैं वो अव्यय शब्द हैं। यह कुंभम करोति सह कुंभकार है। यद्यपि यहाँ यह और सह जो है वो नीले कलर से हैं, लेकिन ये अव्यय शब्द नहीं है, क्योंकि यह जो है इसके रूप चलते हैं अपने जो है कारक प्रकरण में, इसके जो है सातों विभक्तियों में रूप चलते हैं, सह के भी रूप चलते हैं, सह तौ ते तम तौ तान, यह ये इस प्रकार से इनके रूप चलते हैं, इसलिए ये अव्यय शब्द नहीं है। यह कुंभम करोति, जो घड़ा करता है, करता है यानी बनाता है, जो घड़े बनाता है, सह कुंभकार है, वह कुम्हार है। आगे एक बच्चा देख रहे हैं आप चित्र में पढ़ रहा है, यह पठती, जो पढ़ता है, सह पाठक है, वह पाठक यानी पढ़ने वाला। नीचे है यह परिश्रमम करोति, जो परिश्रम करता है अर्थात मेहनत करता है, सह सफल भवति, वह सफल होता है। ये आपके लिए भी है भैया बहनों, जब हम मेहनत करते हैं तो ही हम सफल होते हैं, बिना मेहनत के हम सफलता को प्राप्त नहीं कर पाते। अगली पंक्ति है सह सम्यक पठति, जो अच्छी प्रकार पढ़ता है, ठीक से पढ़ता है, सह परीक्षायाम उत्तीर्ण भवति, वह परीक्षा में उत्तीर्ण होता है, पास होता है। तो इसलिए अच्छी प्रकार मेहनत से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आगे है या शिक्षयति, या मतलब यह का ही जो, जैसे मैंने वो बताया था ना, यह शब्द है, यह कुंभम करोति में, तो यह का ही जो स्त्रीलिंग का रूप बनेगा वो बनेगा या, यानी यहाँ परिवर्तन हो गया इसलिए अव्यय नहीं हो सकता, क्योंकि अव्यय में परिवर्तन नहीं होता। तो या यानी जो स्त्रीलिंग में, या शिक्षयति जो शिक्षा देती है, सा शिक्षिका, वह शिक्षिका यानी अध्यापिका है। सा या धावती जो दौड़ती है, या धावती या मैंने जो, ये भी यह का स्त्रीलिंग का रूप है। या धावती जो दौड़ती है, सा धाविका, वह धाविका है यानी दौड़ने वाली। नीचे है या मालाम रचयति, जो माला रचती है यानी माला बनाती है, सा मालाकारिणी, क्या कहेंगे उसको संस्कृत में, उसके लिए शब्द आया मालाकारिणी यानी माला बनाने वाली। आगे आया है या सेवाम करोति, जो सेवा करती है वो क्या है, सा सेविका, वो वह कौन है, वह सेविका। ये स्त्रीलिंग के रूप हैं, शब्द हैं दोनों, या और सा। अगर यही पुल्लिंग होता तो आता यह सेवाम करोति सह सेवक, फिर या नहीं होता फिर यह होता और सा की जगह सह होता। अब या और सा है तो ये स्त्रीलिंग के रूप हैं। या सेवाम करोति जो सेवा करती है, सा सेविका, वह सेविका है। तो भैया बहनों, हमने इस पाठ की हिंदी पढ़ी। इस इस पाठ की, इस वीडियो को आप अच्छे से सुने, इस पाठ की हिंदी आप अच्छे से समझें। आपको कोई परेशानी हो तो आप मुझे संपर्क करके मेरे से पूछ सकते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।